Hello friends, Radhe Radhe, welcome back to my channel Anika ke Kanha. तो दिवाली की सीरीज़ में अब हम एक और आज आइटम बनाने वाले हैं। हम बनाने वाले हैं शुभ लाभ वॉल हैंगिंग, जो कि हम बनाएंगे इन प्लास्टिक के ढक्कन पर। तो इसके लिए हमने सबसे पहले वॉल पुट्टी को इस तरीके से मिक्स कर लिया है। ये इस तरीके से हमें रखना है इसका टेक्सचर, इससे ना ज़्यादा हमें पतला रखना है ना ज़्यादा मोटा रखना है। और इसको फिर हम इसमें अंदर की तरफ, मतलब ऊपर की तरफ नहीं, अंदर की तरफ हम इसको फिल करेंगे। तो चलिए अब हम इसको फिल करते हैं और आगे बने रहिए आप वीडियो में।
हटा दी।
अब सबसे पहले हम अपने हाथों में लगा लेंगे तेल, क्योंकि वॉल पुट्टी है तो उसको हाथ खराब होने का डर है, या फिर आप ग्लव्स भी पहन सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लगा लिया हाथों में तेल और इसके बाद हमने हमारी वॉल पुट्टी को इस पर रख लिया है इस तरीके से। और अब हम इसको हल्के हाथों से इस पर स्प्रेड करेंगे। बहुत ज़्यादा मोटी लेयर नहीं बनानी है, हल्की हल्की और इक्वल लेयर हमको इसमें बनानी है। तो इस तरीके से हम इसमें पूरे में इसको फैला लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमने पूरे में बेस का, मतलब पुट्टी का एक बेस बना लिया है। हमारे जो हमने जो ढक्कन लिया हुआ था, देखिए। अब इसको हमें पहले तो सूखने देना है और इसके बाद हम इसमें मोल्डेड क्ले होती है, जो एक्रेलिक फेविक्रिल की क्ले आती है। तो इसमें दो पार्ट होते हैं, एक ब्लैक कलर में होता है, एक वाइट कलर की होती है। तो उन दोनों को मिक्स करके हमें इस तरीके का एक डो बना लेना है, अच्छी तरीके से मिक्स करना है। तो ये इस तरीके का एक डो बन करके रेडी हो जाता है। फिर इसको हम, ये देखिए इस तरीके से, इससे हम लंबी लंबी पट्टियां बनाएंगे। तो इस तरीके से पहले हम हाथ से ही बनाएंगे या फिर हम इसको इस तरीके से टेबल पर भी बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमने क्ले को लंबा लंबा सा एक लंबी सी लाइन बना ली है। अब इस पर हम अपना शुभ लिखेंगे। तो इसको हम फेविकॉल से लिखेंगे। जिस भी डिज़ाइन में आप लिखना चाहते हैं उस डिज़ाइन में आप लिख सकते हैं। बस ये ध्यान दीजिएगा कि आपको इसको बीचों बीच लिखना है, क्योंकि किनारे हम लोग इसमें डेकोरेशन भी करेंगे, मिरर से या फिर कुंदन से या जर्किन चेन से, आप जिस चीज़ से भी चाहें उससे इसमें डेकोरेशन कर सकते हैं। अब हम इस पर जिस जैसे हमने वर्ड लिखा है, जैसे शुभ लिखा है इस तरीके से, तो बस अब इस पर हम इसको उसी तरीके से चिपकाते जाएंगे। ये इस तरह इतनी सॉफ्ट होती है और इतनी लचीली होती है कि हम इसको जिस भी शेप में देना चाहें वो शेप दे सकते हैं। और जितना भी एक्स्ट्रा होगा उसको हम कैंची से या चाकू से, जो भी आपको सही लगे उससे हम इसको कट कर देंगे।
अभी गीला है तो इसको हम अभी चाहे जैसा शेप भी दे सकते हैं। अगर थोड़ा बहुत आपको लगता है कि कुछ गड़बड़ है तो वो शेप अभी हो जाएगा, लेकिन जब ये सूख जाएगा तो एकदम पत्थर की तरह कठोर हो जाता है, तो फिर इसमें शेप देना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए गीला हो तभी इसको हमें शेप देना है, जैसा भी देना है। और ये देखिए इस तरीके से हमें पूरा हमारा बना लेना है। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा बस ऑलमोस्ट अब रेडी हो गया है। इसके बाद हम इसको एक से डेढ़ घंटे के लिए सूखने के लिए छोड़ देना है, या आप तो या फिर इसको ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं सूखने के लिए। जब ये अच्छी तरीके से सूख जाएगा तो उसके बाद हम इसमें आगे की प्रोसेस को शुरू करेंगे। तो ये देखिए फिर मैंने इसको इस तरीके से कलर कर लिया है दोनों में ही। पता नहीं क्यों बीच में वीडियो मैं बना रही थी बट वो रिकॉर्ड नहीं हो पाई। तो इसको सिंपली हमने फैब्रिक कलर से कलर किया है। ये मैं आपको दिखा देती हूँ। ये इस तरीके के आते हैं, इनसे मैंने इनको कलर किया है। तो यहाँ पर मैंने रेड बैकग्राउंड रखा है और ये मैंने शुभ लाभ को मैंने येलो कलर से कलर किया है। अब इसके ऊपर मैं इसमें इसको थोड़ा सा गोल्डन टच दूंगी। तो येलो के ऊपर जब हम गोल्डन करेंगे ना तो एकदम ही निखर के आएगा ये शुभ और लाभ। तो चलिए अब हम इसको थोड़ा सा पहले गोल्डन टच दे देते हैं। तो सिंपली हमें ब्रश से इस तरीके से गोल्डन कलर को इस तरीके से कर देना। तो देखिए एक अलग ही शाइनिंग इसमें आ जाती है। तो अब इसको मैं पूरा गोल्डन कलर से कोट कर लेती हूँ, फिर इसके आगे आपको बताती हूँ कि क्या करना है। तो ये देखिए हमने इसमें गोल्डन कलर कर दिया है। अब हम इसको करेंगे डेकोरेट। तो डेकोरेट करने के लिए मैं यहाँ पर ये मोटी वाली राइम स्टोन चेन ले रही हूँ और इसको मैं पूरे में किनारे किनारे इसमें चिपका दूंगी इस तरीके से। और फिर इसके आगे मैं आपको नेक्स्ट चीज़ बताती हूँ कि आगे क्या करना है। तो ये देखिए हमने इस तरीके से इसमें राइम स्टोन चेन लगा दी है और ये कितना प्यारा लग रहा है। अब हम यहाँ पर कुछ मिरर भी इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं ये सर्कल सर्कल वाले मिरर मिरर ले रही हूँ, देखिए इस तरीके से। तो इनको भी हम यहाँ पर अब कहीं कहीं पर प्लेस कर देंगे। तो ये देखिए हमारी राइम स्टोन चेन लग चुकी है। अब इस इस पैटर्न में हम दूर दूर पर ये लीफ वाले मिरर को भी इसमें ऐड कर देंगे, जिससे इसका ये बीच का लुक पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए अब मैं इनको मिरर को भी इसमें लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ इसके आगे क्या करना है।
तो ये देखिए हमने मिरर को इसमें ऐड कर लिया है और ये लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट से लाया हुआ। अभी भी ये कंप्लीट नहीं हुआ है। अब इसको हम कंप्लीट करने के लिए इसमें नीचे देंगे एक हैंगिंग। तो हैंगिंग के लिए मैंने ये देखिए इस तरीके से मैंने ये हैंगिंग को रेडी कर लिया है। सबसे नीचे मैंने ये बेल लगाई है और उसके बाद एक बड़ा वाइट पर्ल, फिर दो गोल्डन, और इसी तरीके से मैंने ये हैंगिंग को तैयार किया है। अब इसको हम ग्लू गन की हेल्प से यहाँ पीछे की तरफ इसमें ये ऐड कर देंगे और फिर हम ऊपर की तरफ भी कुछ पर्ल डालेंगे और जिससे ऊपर की हम लटकन को, मतलब जिससे हम इसको हैंग करेंगे दीवार पर, तो उसको बनाने के लिए भी हम यहाँ पर कुछ मोती को ऐड करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम इसमें नीचे की तरफ इसको ग्लू गन से चिपका देंगे अच्छी तरीके से। तो चलिए अब हम इसको चिपका लेते हैं। तो हम इसको यहाँ पर ग्लू गन की हेल्प से बीचों बीच चिपका देंगे। तो इस तरीके से हमें पूरे को ही चिपका देना है अच्छे से। और इसको हम सपोर्ट देने के लिए इस पर कागज़ या फिर आ, कपड़े की पट्टी को भी चिपका सकते हैं। तो ये देखिए आप, इस तरीके से हमने ये नीचे की तरफ हैंगिंग को अटैच कर दिया है। अब जो ये ऊपर की तरफ धागा है, तो देखिए मैं यहाँ पर बड़ी वाली सुई का यूज़ कर रही हूँ। तो अब यहाँ पर हम सेम उसी पैटर्न में, जिस पैटर्न में हमने नीचे मोती को डाला है, सेम उसी पैटर्न में हम इसमें मोतियों को ऐड कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे पहले मैंने वाइट मोती लिया हुआ है और उसके बाद मैं फिर गोल्डन मोती लूँगी। यहाँ पर हमें बहुत बहुत ज़्यादा लंबी चेन नहीं रेडी करनी है, छोटी ही लेनी है। तो इस तरीके से, और एक और वाइट मोती इस तरीके से, और बस इसको हम यहाँ पर इस तरीके का एक लूप बना देंगे जिससे हम इसको आसानी से टांग सकें। तो ये देखिए हमारा हैंगिंग बन करके रेडी हो गया है और बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो इसी तरीके से हमें दोनों हैंगिंग रेडी कर लेने हैं। तो ये रहा हमारा फाइनल रिजल्ट। शुभ और लाभ हमारे बन करके रेडी हो गए हैं। और ये सारी ही चीज़ें मोस्टली हमें अपने आसपास जो भी लेसेस वगैरह की दुकान होती है, टेलरिंग का सामान जहाँ मिलता है, वहाँ पे ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं बहुत ही आसानी से। और कुछ चीज़ें मैंने इसमें ऑनलाइन भी मंगाई हुई थी, तो इन सब से मिला जुला के मैंने ये हमारे शुभ लाभ के हैंगिंग तैयार कर लिए हैं। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। आप लोग को पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।